वेलकम दोस्तों हमारे चैनल पर, तो दोस्तों हमारे चैनल से जूरे रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करेगे और साथ महीं बेल आइकन भी जरूर दबाए ताकि जब ही मैंको डिजाइन अप्छोन करूं तो आप उसे मिस ना कर पाए तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको ये गेट पर्दा डिजाइन बना कर बताऊंगी और वो भी ट्रिक के साथ बताऊंगी तो आप इस ट्रिक की मदद से आप इस टाइप का गेट पर्दा डिजाइन असानी से बना सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को इंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप इस डिजाइन को आसानी से बना पाए और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लेज लाइक और सेयर जरूर कीजिएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए मैं इस तरह का पट्टी डिजाइन ली हूँ जो मैंने अपने चैनल पर बना कर बताया भी है तो अगर आप इस टाइप का पट्टी डिजाइन सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर यह डिजाइन देख भी सकते हैं तो देखिए हमें क्या करना है यहां पर हमें सबसे पहले यहां इसे बांध लेना है और उसके बाद यहां पर हमें तीन टोप लेना है तीन फंदा लेना है और दो बर बांधना है देखे इस तरह से तो हमने तीन फंदा ले लिया है अब हमें थोरा सर्फ दूरी पे इसमें फिर तीन फंदा लेना हमें एक चैन के बाद तो इस तरह करके हमें पांच बढ़ लेना है झाल तो देखे इस तरह से हमने पांच घर थोरी थोरी दूरी पे तीन फंदा लेकर हमने बना लिया अब हम यहां पर गुली बनाएंगे दो चैन लेकर और आप अपने हिसाब से इसमें गुली की मोटाई भी रख सकते हैं लंबाई भी रख सकते हैं मैं इसमें स्रीप एक ट्रिक बनाकर आपको बता रहे हूं ताकि आप आसाने से इस डिजाइन को बना पाए तो एक गुली और फिर एक तो चैन और फिर एक गुली हम बनाएंगे तो देखे इस तरह से हमने एक गुली दो पाएंगे एक गुली दो चैन और एक गुली बना लिया है फिर थोड़ी से दूरी पे हम सेम उसी तरह मतलब थोड़ी से दूरी पे तीन गड़ छोड़ कर हमें एक ही जगह से तीन फंदा निकालना है और इसे बांधना है पहले एक को बांध लेंगे फिर दूसरा फंदा निकालेंगे उसके बाद एक चैन लेंगे इसी तरह करके हम पाच फंदा निकालेंगे पाच घर बनाएंगे बनाएंगे और सेम यही इस्टेप रिपीट होगा तो आप देखें और समझें कर दोता है झाल देखें इस टाइप से हमने बनाया है दो गुली फिर पाँच घर तो अगर आप बनाते हैं गेट परदा डिजाइन तो आप जादा घर रखेंगे छे घर या आठ घर या साथ घर इस टाइप से आप बना लेंगे और मैं इसमें दो ही घर पे मोड ले रहे हूँ क्योंकि मैं दो ही घर पे आपको भी बना कर बताऊंगी आप इस तरह से आप साथ या छे घर बना लेंगे और सेम यही इस टेप करेंगे जो इस टेप मैं दो घर पे कर रहे हूँ तो अब देखिए इसमें पाँच घर है तो अब हम इसमें चार घर लेंगे चार घर बनाएंगे तीन टोप फिर एट चैन और जो खाली जगह है इसमें उसमें हम बनाएंगे तो अब देखिए ये चार घर बन चुका है अब हम इसमें गुली बनाएंगे एक तो देखिए इस तरह से ये गुली बन चुका है अब हम इसमें क्या करना जो हमने ये घर लिया इसके बीचों बीच हमें तीन टोप लेना इस तरह से और फिर हमें एक गुली बनानी है तो देखिए इस टैप से मनें गुली बना लिया अब हमें क्या करना है इसमें पाच घर है तो अब हमें इसमें चार घर बनाना नहीं तो देखिए हमने चार घर इसमें इस तरह से बनाना है एक ही जगह से हमें तीन बार लेना है और फिर एक चैन करके इस तरह से हम चारों घर से लेंगे देखे सेम इसी तरह से तो मैंने इस तरह से ले लिया एक गुली बना कर फिर इसमें एक घर बना लेना है और फिर इसमें हमें चार घर बना लेना है देखे हमने गुली ले लिया है अब हमें इसमें चार घर बनाना है देखे सेम इसी तरह से कर दो कर दो तो अगर आप 6 घर इस टाइप का बनाते तो इस तरह से हमारा बनेगा अब हमें फिर इसमें तीसरा स्टेप देखना है आप जितना भी घर पर बना सकते हैं दोस्तों यह आपके उपर है अब हमें इसमें तीन खंड तयार करना है तो तीन टूप हमने ले लिया है इस तरह से अब हमें एक गुली बनानी है अब हमें क्या करना है इसमें हमने एक घर लिया था तो अब साइट साइट से हम दो घर बनाएंगे देखे इस तरह से इस साइट से हम दो घर बनाएंगे यहाँ से और तीन टूप निकालेंगे तीन फंदा देखे इस तरह से फिर एक चल लेंगे और फिर इस साइट से हम तीन फंदा निकालेंगे करेंगे है कि अब हम फिर से गुले बनाएंगे और इसमें अब तीन घर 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 जायेगा और इसमें घर बढ़ता हुआ जाएगा है lot देखे इसमें हमने चार घर बन गया है अब इसमें हम तीन फंदा बनाएंगे झाल झाल देखिए इस तरह से अब हमें फिर से गुली बनाना जो इस टेप है जैसे इस तरह से साइड में और फिर इस साइड में लेना जैसे हमने इस में लिया था और उसके आद फिर से हमें गुली बना के इसमें तीन घर लेना है इसमें गुली हमने बना लिया अब हम इसमें तीन घ बनाएंगे, देखिए हमने तीन घर ले लिया, अब हमें इसे पलट लेना है, इस तरह से, ये देखिए ये तीसरा इस्टेफ है, तो मैं पहले ही बता दे रहे हो दोस्तों, आब 6 घर या 7 घर पे बनाते हैं, इस तरह से पहले एक तरफ का भी बनता है, फिर हम दूसरे तरफ क भी बनाते हैं, तो पहले हमें एक तरफ का भी इस तरह से बनाना है, देखिए इस तरह से अब हमें घर घटाना है, तीन है तो अब हमें दो घर लेना है, और हमें एक गुल्ली बनाना है, देखिए इस तरह से, अब हमें एक गुल्ली बनाना है, देखिए अब हमें एक गु तो इसमें देखिए एक ही जगह से फंदा लेंगे तीन फंदा फिर हमें बीच से एक फंदा लेना है दोनों घर के बीच से तेखिए यहां और फिर हम साइट से फंदा लेंगे और अब एक गुली बनानी है देखिए इस तरह से यह बन रहा है अब हमें एक गुली बनाना है इस टाप से यह बन चुका है तो अब हमें क्या करना है अब इसमें तीन घर है तो अब हमें इसमें दो घर बनाना है देखे किस तरह देखे इस तरह से हमारा दो घर कम्प्लीट है अब हम इसमें सेम वही एस्टेप करेंगे जो हमने इसमें स्टेप किया था देखे इस तरह से उसमें तीन इसमें भी तीन और एक गुली बनाएंगे और फिर इसमें हम तीन है तो दो घर बनाएंगे और फिर इसे पलट लेंगे तो अगर आप छे घर बनाते तो छे घर का भी एस्टेप सेम यही होगा तो हमारा छे घर इस तरह से बन के तयार होगा, जैसे ये दो घर बन के तयार हो रहा है, अब हम इसमें पलट कर एक घर इसमें बनेगा, क्योंकि ये घट के अब एक पे आ चुका है, दिखे इस तरह से में एक घर बनाएंगे और एक गुली बनाएंगे, दिखे इस तरह से, ये घट चुका है, इस तरह से में गुली बना लेंगे, और उसके बाद अब हमें क्या करना है, इसमें तीन घर है, तो अब हमें इसमें चार घर बनाना है, तो साइड में हम एक बनाएंगे, और फिर बीच में निकालेंगे, तो देखे, तो देखे, इस तरह से हमारा ये टैयार हो गया, अब हमें क्या करना है, फिर गुली बनाएंगे, इसमें गुली बनाना है, और अब हमें इसमें एक घर बनाना है, इसमें दो है, तो अब हमारा एक घर इसमें बनेगा, उसके बाद अब हमें क्या करना है एक गुल्ली बना लेना और अब हमें सेम पहिये स्टेप इधर भी करना है गुल्ली बनाने के बाद सेम इसमें हमें जैसे इसमें घर बना हुगा है चार खंड इसमें भी हम यहाँ पर इस साइट में सब में चार घर बना लेंगे उसके बाद फिर हमें गुल्री तयार करना और इसमें एक घर बनाना है, लास्ट में हमारा एक घर बनेगा, तो अगर आप 6 खंड बनाते हैं, 6 घर इस टैप का बनाते हैं, तो इस टाइप से आपका यह तयार होगा खंड, अब हमें इसे पलट लेना है, और हम यहाँ चाहे त तो देखे इस टाइब से यह बनेगा इसके बाद आप उंतूर भी सकते नहीं तो फिर आप आगे स्टे बरहा भी सकते हैं तो देखे ये एक साइट कप भी तयार हो रहा है जब एक साइट कप भी तयार हो जाएगा तो फिर आप पट्टी जितनी बरी होगी उसके पुरा बराबर करके एक तरफ हम एक भी बनाएंगे और फिर दूसरी तरफ हम दूसरा भी बनाएंगे तो मैं एक भी बना कर आपको ब अब हमने एक गुली बनाना है, साइंड में इस तरह से करता हुआ जा रहा है तो अब फिर यह एक घर है, तो हमने इसे छोड़ देना है तो जैसे ही इसमें एक घर बन जाय है, हमने उस घर को छोड़ देना होता है तो इसमें तो एक ही घर तयार होगा क्योंकि मैंने इसमें दो लिया था तो अब एक घर तयार होगा और इसमें जोइन होगा इसमें भी अब पांच खंड बनाएंगे सेमें इसी तरह से देखिए इसमें भी हमने पांच तयार कर लिया है तो जैसे ही हमारा पांच खंड तयार हो जाए तो सेम हमें इसी तरह एक नया घर बनाने के लिए तरह किया जादा है तो अगर आप 6 घर बनाएंगे तो आपका 6 है तो 5 इस तरह से बनेगा जैसे मेरा नीचे एक घर तयार होगा है तो आपके उस खंड में 5 इस तरह से रेडी ह तो देखिए इस तरह से अब हमें क्या करना है यह देखिए इसमें लास्ट में जो हमारा पांच है अब उसमें हमें चार घर बना लेना है और इसमें हमें अब एक घर बनाना है जिस तरह से हमने शुरू में जो एस्टेप तो राया था बनाया है सिम वही एस्टेप यहां पे भी बनेगा देखे इस तरह से हम फंदा लेंगे और फिर से गुली बनाएंगे देखे इस तरह से गुली बनाएंगे और फिर जैसे ही इसमें ध्यान रखा जाता है दोस्तों कि जैसे ही हमारा पांच घर हो वो घर घटना स्टार्ट हो जाता है और जिसमें घर नहीं होता है ए देखे इस तरह से बन चुका है 4 घर अब हमें क्या करना है इसमें अब साइड में हमारा तीन घर बनेगा अब इसमें भी सेम उसी तरह से जो स्टेफ है उस स्टेफ को हमें रिपीट करना आप देख रहे हैं तो देखिं सेम इसे तरह से हमने इधर तीन घटाय तो उसमें दो गार बना लिया अब हम इसे फिर पलट लेंगे तो इसमें देखे इसमें इस तरह से इसमें दो घर है और इसमें तीन घर है फिर हमें से इस तरह से तयार होगा यह हमारा और अब हमें क्या करना है जब आप छे घर बनाएंगे तो पहले तो पांच घर बनाना पड़ेगा फिर चार तीन दो एक तो आपका लास्ट में एक घर हूं आप चाहे तो अपने हिसाब से बरागर ले सकते हैं और देखिए जब last में हम जाएंगे तो हमें इस तरह से भी तैयार कर लेना है यहां देखिए 5 ठाथ तो 3 2 1 हमें कर लेना है बड़फी बना लेना है तो इस तरह से हमारा यह एक भी तयार हुआ है, सेम अगर हम बनाना चाहे, तो फिर हम इस साइड हमें सेम ऐसा ही भी बनाना होगा, तो हमारा दो भी जो होता है वो तयार हो जाएगा, तो दोस्तों आपको यह मेरा ट्रिक कैसा लगा, आप असाने से इस डिजाइन को सीख पाएं या नहीं सीख पाएं कि आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा देखिए इस तरह से ये गेट है इस तरह से भी बना हुआ है तो अगर आप छे घर इस साइड लेते हैं और छे घर उस साइड लेते हैं तो आप भी छोटा त्यार होगा या फिर थुरा बड़ा चाहते हैं तो आठाट घर पे आप बना सकते हैं जैसे ये गेट परदा डिजाइन आप देख रहे हैं से इसी तरह आप इस डिजाइन से बना सकते हैं पहले एक तरफ का भी हमें तयार कर लेना है फिर हमें दूसरी तरफ का भी तयार करना है तो आप से इसी तरह का डिजाइन असानी से बना सकते हैं देखे इस तरह से इसमें घर लिया गया है और इसमें थोड़ी बरी बरी गुली भी बनाई गई है और फ्लावर्स आप अपने हिसाब से बना सकते हैं इसमें तो देखे दोस्तों आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताईएगा और फिर मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग